जंग जो है वो मध्य प्रदेश से शुरू की थी, लेकिन अब छत्तीसगढ़ में यहाँ मौजूद है। तो कौन से वो मुद्दे होने वाले हैं जिनसे वो घेरने वाले हैं अभी की सरकार को, यानी कांग्रेस की सरकार को, भूपेश सरकार को? इन तमाम सवालों के जवाब देने के लिए मंच पर मैं आमंत्रित करना चाहूंगी रमन सिंह साहब को। रमन सिंह जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। और इस कार्यक्रम का संचालन करेंगे मेरे सहयोगी अखिलेश आनंद।
छत्तीसगढ़ कैसा है?
बिल्कुल ठीक है छत्तीसगढ़,
बिल्कुल ठीक है,
बिल्कुल ठीक है।
मतलब सरकार बढ़िया काम कर रही है फिर तो।
सरकार ने तो हालत ख़राब करके रखा है। छत्तीसगढ़ अपने आप में इतनी ऊर्जा है, छत्तीसगढ़ के अंदर इतने छत्तीसगढ़ के लोगों के अंदर ताकत है कि छत्तीसगढ़ आगे बढ़ेगा। मगर जिस प्रकार ये पाँच चार साल के कार्यकाल में छत्तीसगढ़ को पीछे ढकेला गया, उससे छत्तीसगढ़ बदहाल है। और जो शांति का टापू कहलाता था छत्तीसगढ़, आज ये पूरा के पूरा तरीके से नक्सलवाद, आतंकवाद की गतिविधियां तो कम हुई, मगर जिस प्रकार लूट, हत्या, बलात्कार जिस प्रकार बढ़ा है, दिन दहाड़े हत्याएं हो रही है, उससे छत्तीसगढ़ परेशान है।
रमन सिंह जी, आपके कार्यकाल में आप यहाँ पर सबसे लंबे वक्त तक मुख्यमंत्री रहे राज्य गठन के बाद से, और अब का जो अब की जो सरकार है, क्या फर्क आपको महसूस होता है? अगर मैं पूछूं दो तीन बड़े बदलाव क्या नजर आपको आते हैं?
फर्क नीति और नीयत का होता है। ये सरकार की न नीति सही है न नीयत सही है। जिस प्रकार योजनाएं बनी और जिस प्रकार छत्तीसगढ़ में जो डेवलपमेंट काम पंद्रह साल में हुए, उन पंद्रह साल के काम को आगे बढ़ाने के लिए ये सरकार आई थी कि उस डेवलपमेंट को आगे बढ़ाया जाए। मगर दिक्कत ये हुई कि सड़कों का जाल हमने बिछाया, सात हज़ार करोड़ का बजट हुआ करता था, उसको बढ़ा के एक लाख करोड़ बजट बनाया, इंफ्रास्ट्रक्चर में मजबूती लाने का काम किया। और जो छत्तीसगढ़ के डेवलपमेंट का जो एक ढांचा हमने तैयार किया, स्ट्रक्चर, वो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गया, क्योंकि छत्तीसगढ़ के सारे विकास काम, सारे इंफ्रास्ट्रक्चर के काम ये चार साल में पूरे ठप हैं। ना सड़क बन रहा है, ना पुल बन रहा है, ना स्कूल बन रहा है, ना अस्पताल बन रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर के कोई काम हो नहीं रहा है। तो ये छत्तीसगढ़ पिछड़ता जा रहा है।
तो 2023 में क्या होगा फिर? मतलब आप लोगों की सरकार बन जाएगी फिर तो?
छत्तीसगढ़ में दो हज़ार तेईस में बेहतर परिस्थिति है और भारतीय जनता पार्टी पूरी मजबूती के साथ छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाने वाली है, इसमें कहीं कोई शक का गुंजाइश ही नहीं है।
तो देखिए, छत्तीसगढ़ में दरअसल चेहरा बड़ा महत्वपूर्ण हो गया है। भूपेश बघेल जिस तरीके से यहाँ की राजनीति के क्षितिज पर उभरे हैं, आपके यहाँ से चेहरा कौन है? क्या मैं मानूं कि डॉक्टर रमन सिंह ही BJP के चेहरे होंगे अगले चुनाव में भी?
छत्तीसगढ़ में देखिए, पंद्रह साल मुख्यमंत्री रहा मैं, मगर आप याद करिए 2003, 2008, 2013 और 13 18 के चुनाव में कभी भारतीय जनता पार्टी ने मुख्यमंत्री के पद के लिए किसी को सामने रख के काम नहीं किया। मुख्यमंत्री का चुनाव हमारे यहाँ जैसे ही चुनाव होता है, विधायक दल की बैठक होती है और 10 मिनट में मुख्यमंत्री का चयन हो जाता है। इसलिए कोई प्रोजेक्ट करके कोई चुनाव लड़ा जाता है पूरे हिंदुस्तान में नहीं हुआ।
नहीं, सवाल इसलिए पूछ रहा हूं डॉक्टर साहब, दरअसल जब भी चुनाव हुए, पिछले चुनाव, अभी से पहले की बात मैं कर रहा हूं, तो ये मानकर लोग चल रहे थे कि अगर BJP जीतती है तो आप ही सीएम बनेंगे। पहले आप भले कह लें कि चेहरा प्रोजेक्ट ना किया गया हो, कहा ना गया हो, लेकिन आप ही थे चेहरा, तो अभी भी है ना, मैं ये पूछ रहा हूं।
नहीं, छत्तीसगढ़ में हम सब हैं और मजबूती के साथ खड़े हैं और चेहरा तो सामने रहेगा, कोई दिक्कत नहीं।
नहीं नहीं, हम सब में तो सर बहुत सारे लोग हैं, मतलब आपकी लीडरशिप में ही चुनाव होने जा रहा है कि नहीं, ये बता दीजिए आज।
देखिए, लीडरशिप हमेशा भारतीय जनता पार्टी का और भारतीय जनता पार्टी का टारगेट हमारा रहता है कि हम माननीय मोदी जी के चेहरा सामने रख के पूरे चुनाव लड़ते हैं।
तो चेहरा मोदी जी का होगा, सीएम कोई भी बने,
मोदी जी का चेहरा होगा, सीएम कोई बने कोई फर्क नहीं पड़ता।
मतलब अगर कल को ऐसा होता है, आप कह रहे हैं विधायक दल में तय होता है बैठक में, या पहले उसके आ, किसी और को प्रोजेक्ट कर दिया जाए, आपको कोई दिक्कत नहीं है, कोई आपत्ति नहीं है उसमें?
विधायक दल में बैठक होगी और पाँच मिनट में चयन हो जाएगा, इसलिए उसकी चिंता आज कोई नहीं कर रहा है।
अच्छा, मतलब आप चुनाव के पहले यहाँ की जनता ये ना माने कि आप अभी फेस हैं, अगली बार अगर BJP को मौका मिलता है तो आप सीएम बनेंगे।
नहीं, कौन बनता है ये तय तो चुनाव के बाद ही होगा। आज आज किसी को प्रोजेक्ट करके चुनाव नहीं लड़ा जा रहा है।
सर लेकिन आप चाहेंगे ना कि एक बार और खेलें, जब आप कह रहे हैं इतना काम आप लोगों ने किया, लगातार तीन बार मुख्यमंत्री रहे, तो आप चाहेंगे उसको आगे कंटिन्यू करना?
नहीं, कंटिन्यू करना चाहेंगे वो करेंगे, जो भी मुख्यमंत्री बनेगा वो उन विकास कामों को आगे ले जाएगा।
अच्छा, जो भी मुख्यमंत्री बने आपको उसमें कोई आपत्ति है नहीं।
जी।
अच्छा, मैं आपसे अगर पूछूं कि कांग्रेस का ऐसा कोई काम बताइए जो आपको बहुत अच्छा लगा हो बघेल सरकार का।
इस चार साल में तो मुझे समझ में नहीं आया कि कोई काम ऐसा हो जिसकी तारीफ की जाए। चार साल में पूरे तरीके से छत्तीसगढ़ बदनाम हुआ है और जिस छत्तीसगढ़ को बड़ा नाम हुआ करता था, छत्तीसगढ़ की ऊंचाई में पहुंचता था, गरीबों के लिए एक रुपया किलो चावल की योजना थी, गरीबों के लिए विकास के साथ काम थे, युवकों के लिए बेरोजगारी को कम करने के लिए बहुत सारी योजनाएं थी, मगर ये चार साल में वो सारे काम समाप्त हुए। इसलिए भूपेश बघेल के चार साल के कार्यकाल में मैं नहीं समझता कि कोई बड़ी उपलब्धि रही है। उपल
एक एक भी उपलब्धि नहीं, मतलब ऐसा कैसे हो सकता है कि सरकार चार साल काम कर ले और एक भी बढ़िया काम ना किया हो?
नहीं, उपलब्धि तो दिख रहा है, ईडी और सीडी दिख रहा है। इससे बड़ी उपलब्धि पूरे हिंदुस्तान में यदि छत्तीसगढ़ को जाना जाने लगा है, छत्तीसगढ़ की पहचान बनी है, तो डेवलपमेंट के नाम से नहीं बनी है। अब छत्तीसगढ़ के बाहर यदि जाके बात करते हैं तो पूछते हैं कि वही छत्तीसगढ़ जहाँ ईडी और सीडी का मामला चल रहा है।
तो, तो वो तो कह रहे हैं कि सर वो आप लोग करवा रहे हैं जानबूझकर, वो हथियार है आप लोगों का।
तो अरे ये जानबूझकर यदि कराए होते तो 160 करोड़ का जो मामला ईडी ने प्रस्तुत किया है न्यायालय में, तो क्या ये भी कागजी होगा? जो उनके अधिकारी आज जेल के अंदर हैं, जो बेल में हैं, जो उनके ऊपर कार्रवाई हो रही है, क्या ये भी कागजी होगा? जो डॉक्यूमेंट मिले हैं वो क्या कागजी हैं? इतनी बड़ी कार्रवाई लगातार अभी भी चल रही है, क्या उसको झुटलाया जा सकता है? ये तो न्यायालय में जाएगा और न्यायालय में प्रमाणित होगा जी।
लेकिन सर आप ये आपका एक बयान में देख रहा था, लोरमी में आप संबोधित कर रहे थे, उस दौरान आपने ये क्यों कह दिया कि हमारे ज़माने में जो काम पाँच दस हज़ार रुपये में हो जाता था अब उसके लिए लाखों खर्च करने पड़ते हैं? मतलब भ्रष्टाचार उस वक्त भी था, थोड़ा कम था।
देखिए, बात हो रही थी पटवारी की, बात हो रही थी रा, राजस्व का, बात हो रहा था कि राजस्व में क्या स्थिति है। तो उस समय बातचीत में चर्चा में ये आया कि भ्रष्टाचार हो रहा था, जो हुआ है वो इतने हाई ग्रेड में पहुंच गया कि गरीब व्यक्ति को नामांतरण कराना है, फौती कराना है, अपने खाते को कुछ काम करवाना है, तो रेवेन्यू के अधिकारी आज लाख, दो लाख, पाँच लाख से पहले काम नहीं करते।
तो आप लोग तो ऐसे जीरो टॉलरेंस की बात करते हैं करप्शन को लेकर, तो पाँच दस हज़ार ठीक था।
नहीं, उस सम, उस समय यदि कोई करता था उसके ऊपर तत्काल कार्रवाई होती, यहाँ तो कार्रवाई नहीं होती।
एक चीज़ और, आपने बैठे बिठाए विपक्ष को, मतलब जो आपके अपोनेंट हैं उनको मौका भी तो दे दिया ना। आईपी सिंह हैं कांग्रेस के यहाँ बड़े नेता, वो कह रहे हैं कि ठीक है अगर आप इतनी सच्चाई स्वीकार कर रहे हैं, रमन सिंह जी कह ही रहे हैं कि हाँ पाँच दस हज़ार रुपये हमारे ज़माने में चलते थे, तो ये भी बता दें साफगोई से ईमानदारी के साथ कि उनके ज़माने में करोड़ों की जो लूट ही लूट हुई उनके बेटे ने कहाँ पर इन्वेस्ट किया।
नहीं, सवाल ही नहीं है। इस पूरे मामले को जो झूठे आरोप लगातार लगाए गए हैं, उस पूरे सारे मामले को लेकर ये सुप्रीम कोर्ट तक चले गए, ये हाई कोर्ट तक चले गए, सारे मामले सारे दस्तावेज कहीं प्रमाणित नहीं हुआ। यदि चार साल से भूपेश की सरकार है, कोई भी अनियमितता यदि कोई भी गड़बड़ी होती तो मामला आता, न्यायालय ने पूरी तरीके से सबको यानी इस मामले को समाप्त किया है।
नहीं तो करप्शन का जवाब सर क्या करप्शन होगा?
नहीं, करप्शन का जवाब ईमानदारी और बेहतर तरीके से काम करना।
अगर वो करप हाँ, जो आप लोगों का बड़ा हथियार कहा जाता है चुनाव में, आप पर आरोप लगता है कि आप हिंदुत्व कार्ड खेलते हैं, आप लोगों का ब्रह्मास्त्र है, लेकिन भूपेश बघेल तो ऐसा लग रहा है कि वो ब्रह्मास्त्र भी छीनने के चक्कर में है। जिस तरीके से लगातार वो कई योजनाएं मैं, मैं गिनवा देता हूं आपको एक एक करके। कौशल्या मंदिर, मोहन भागवत वहां आ जाते हैं दर्शन करने के लिए। इसके अलावा राम वन गमन पथ का निर्माण, शिवरी नारायण में आरती का आयोजन होने लग गया। ये तो छोड़ दीजिए, भूपे, भूपेश बघेल कहीं भी किसी कार्यक्रम में जाते हैं तो पहले खुद मंदिर जाते हैं, उसके बाद जाते हैं उस कार्यक्रम में।
नहीं, मंदिर जाना अच्छी बात है, मैं तो इस बात को कहता हूँ कि जो भी कार्यक्रम में जाता है मंदिर जाए, मगर सवाल ये है कि जो जिन स्थानों के बारे में बोल रहे थे उसका डेवलपमेंट, उसका विकास भारतीय जनता पार्टी ने किया है। राम गमन पथ का की स्वीकृति भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में केंद्र के पैसे से हो रहा है। ये सिर्फ बोर्ड लगाने का काम कर रहे हैं, इनका सिर्फ बोर्ड लगता है। ये सारा केंद्र सरकार की योजनाएं हैं, केंद्र सरकार ने उसको आइडेंटिफाई किया था और उस पर काम शुरू हुआ। मगर भूपेश बघेल बता दे कि वहाँ पे बजट का एक रुपया भी खर्च किया हो तो एक रुपया भी खर्च किया हो, को-, कोई, को-, कोई भी योजना में, किसी भी योजना में इस पथ के निर्माण के लिए, सड़क के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, रेस्ट हाउस बनाने के लिए, मंदिर के विकास के लिए यदि बजट से एक रुपया भी दिया हो तो प्रमाणित करें, एक रुपया भी नहीं दिया गया, सिर्फ और सिर्फ कागज पे काम हो रहा है।
वो तो करोड़ों रुपए कह रहे हैं। हम्म हम्म ठीक है, वो भारत जोड़ो यात्रा पर भी राहुल गांधी निकले हुए हैं, क्या उससे कोई खतरा महसूस नहीं हो रहा है लगातार जिस तरीके से देश भर में घूम रहे हैं?
छत्तीसगढ़ की सड़क को देखकर भारत जोड़ो में छत्तीसगढ़ में आने का हिम्मत नहीं किया रा-, राहुल गांधी ने।
सड़कें खराब हैं इसलिए।
सड़कें है ही नहीं।
लेकिन राहुल गांधी जिस ऊर्जा के साथ दौड़ते हुए नजर आ रहे हैं, टी शर्ट पहन के इस ठंड में भी दौड़ते रहते हैं, आपको नहीं लग रहा है कि इससे फर्क पड़ने जा रहा है? आप लोग कांग्रेस मुक्त भारत की बात करते रहे, लेकिन कांग्रेस तो धीरे धीरे फिर से आ रही है। हिमाचल प्रदेश में देखिए क्या हाल हुआ आप लोगों का।
कांग्रेस मुक्त भारत की दिशा में तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है। वो जितनी तेज रफ्तार से चल रहे हैं, कांग्रेस उतना ही पीछे जा रही है। कांग्रेस का हिंदुस्तान के नक्शे में यदि ढूंढेंगे तो आपको कांग्रेस को मिलना मुश्किल है। सिर्फ राजस्थान और छत्तीसगढ़ के भरोसे काम करेंगे तो कुछ नहीं होने वाला है। और आने वाले एक प्रदेश धोखे से आ गया, मगर उसके बाद भी यह स्थिति है कि ये तीनों राज्यों के में अभी चुनाव होने वाले हैं 2023 से 2023 में, वो 2023 में पूरी तरीके से इनका सफाया हो जाने वाला है।
नहीं नहीं, हिमाचल प्रदेश भी है। हम्म हाँ, धोखे से, से मैं नहीं समझा सर। हाँ नहीं वो तो ठीक है, लेकिन हिमाचल में आपने धोखा क्यों बोल दिया?
नहीं, वो पॉइंट नाइन परसेंट वोट का फर्क आया, पॉइंट नाइन परसेंट वोट का, जिस पे सरकार बनी।
तो जन जनमत मिला है, वो तो जनादेश है। हाँ हाँ हाँ, लेकिन लोकतंत्र में सर यही होता है, जो जीता वही सिकंदर।
ठीक है, एक आ गई है, मगर पूरे हिंदुस्तान के नक्शे में उत्तर प्रदेश, बिहार से लेकर गुजरात से लेकर पूरे हिंदुस्तान में कांग्रेस है कहाँ?
हाँ अच्छा,
पैदल चल, जितने पैदल चल रहे हैं कांग्रेस में उतना ही विभाजन हो रहा है। आप देख लीजिए कि क्या हालत है राजस्थान में, क्या हालत है छत्तीसगढ़ में, आपस में सुर फुटबॉल शुरू हो गया।
यहाँ भी आपके राज्य में भी?
हाँ, कोई अब जो जन घोषणा पत्र का बनाने वाला टी एस सिंहदेव बोलता है कि मैं तय कर नहीं पा रहा हूँ कि मुझे अगला चुनाव लड़ना है कि नहीं लड़ना है।
हाँ।
ये स्थिति कांग्रेस के अंदर जो नंबर टू है उसकी स्थिति ये बन गई है कि वो चुनाव लड़ूं या ना लड़ूं इस पे विचार कर रहा है।
हम्म आपकी बातचीत होती है उनसे, टी एस सिंहदेव जी से?
नहीं, मेरी तो सबसे बात होती है, बात हालचाल पूछते रहते हैं, तबीयत पूछते रहते हैं, मेरी तबीयत भी पूछते हैं, मैं उनका भी पूछता हूँ।
क्या बात होती है, क्या कहते हैं आपसे वो? मतलब आपकी तबीयत, पार्टी की भी, क्या लग रहा है उनका मूड, क्या लग रहा है आपको बातचीत से, क्या क्या लग रहा है?
नहीं, पेपर के माध्यम से जो हमने समाचार सुना तो लगा, उनको लगा कि निराशा का इतना बड़ा, बड़ा दौर, जिस व्यक्ति ने जन घोषणा पत्र बनाया था जिस व्यक्ति ने पूरी मेहनत की थी, आज वो कांग्रेस से मुक्त हो, अलग होने के मूड में है और ये बोलता है कि मैं तय करूंगा कि मुझे चुनाव लड़ना है कि नहीं लड़ना है।
हाँ
तो निराशा,
BJP में स्वागत करिएगा उनका अगर वो आते हैं तो।
देखिए कोई पार्टी छोड़ता है उसके बाद निर्णय होता है। आज वो कांग्रेस में है, आज उसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता। मगर कोई यदि पार्टी छोड़ता है,
नहीं, आपकी सर, आप इतने सीनियर लीडर हैं, राज्य के सबसे वरिष्ठ नेता हैं, अगर आपसे वो बातचीत करते रहते हैं, कुछ तो कहते होंगे आपके टच में अगर होंगे, अगर कल को आपको कह दें कि मैं कांग्रेस छोड़ के आपके पास आना चाहता हूं BJP में, तो दरवाजे खुले हैं कि नहीं?
देखिए सब बातें सब बातें सार्वजनिक करने की नहीं होती है, कुछ बातों बाद में निकल के आएगा।
पर्दे के पीछे।
जी जी।
आप किन मुद्दों के साथ अगले चुनाव में जाने वाले हैं? अगर मैं आपसे पूछूं कि पांच ऐसे मुद्दे बताइए जिसके आधार पर जनता आपको वोट दे, 2023 में मौका दे।
हमारे पास मुद्दों की कमी नहीं है। हमने जिन योजनाओं को शुरुआत किया छत्तीसगढ़ में, आज आप कहेंगे कि विकास की सबसे ऊंचाई तक पहुंचाने का काम उस पंद्रह साल में हुआ। और छत्तीसगढ़ का समग्र विकास यदि हुआ तो हम यही कहते हैं कि हम जो पंद्रह साल तक डेवलपमेंट करते रहे, उस पंद्रह साल के विकास को आगे बढ़ाएंगे। छत्तीसगढ़ पलायन करने वाला राज्य था, छत्तीसगढ़ में भूख से मौत होती थी। हमने गरीबों के लिए एक रुपया किलो चावल की योजना शुरू की, सत्तर लाख परिवारों से हमने शुरुआत की, सोलह प्रतिशत ब्याज दर में सहकारी बैंक से कर्जा दिया जाता था, उसको हमने जीरो परसेंट तक लेके आया। हमने पाँच लाख मीट्रिक टन से धान खरीदी शुरुआत की, वो जाके सत्तर लाख मीट्रिक टन तक धान खरीदी की। सात हज़ार का बजट हुआ करता था, उसको एक लाख करोड़ बजट किया। आईआईटी आ गया, आईआईएम आ गया, आज छत्तीसगढ़ में सारे नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी आ गए, सारे नेशनल इंस्टीट्यूट छत्तीसगढ़ में आ गए। दो सौ कॉलेज हुआ करते थे, चार सौ नब्बे कॉलेज हो गए। बीस हज़ार स्कूल थे, उसको बढ़ा के साठ हज़ार स्कूल कर दिया। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में एक हज़ार दो सौ किलोमीटर सड़कें हुआ करती थी, एक हज़ार दो सौ किलोमीटर, हमने उसको बाईस हज़ार किलोमीटर सड़क में पहुंचा के लाया है।
हम्म,
उसके बाद सड़क बंद हो चुका है।
तो ये सारी बातें
हम इस काम को आगे बढ़ाने का काम करेंगे। और दूसरा हमारे पास मुद्दा है मोदी जी के आठ साल की उपलब्धि को आगे बढ़ाना, क्योंकि ये सरकार को, राज्य सरकार और केंद्र सरकार के मिला-जुला काम है।
नहीं तो हाँ,
मैंने वादा किया है, छत्तीसगढ़ में मैं घूम रहा हूँ और मैंने वादा किया, भूपेश ने जिन जिन कामों को बंद किया है, मैं गांव में जाकर बोलता हूँ, सोलह लाख आवास गरीबों के छीना है भूपेश बघेल ने। सोलह लाख आवास के लिए मैं सार्वजनिक रूप से कहता हूँ, जिस दिन हमारी सरकार बनेगी भारतीय जनता पार्टी की, सोलह लाख गरीबों को आवास हम देंगे। हम बोल रहे हैं उनको।
आप इतनी बातें कह रहे हैं भूपेश बघेल को लेकर, मतलब उसका एक मैं आशय अगर निकालूं, निचोड़ निकालूं इतनी देर की बातचीत में, तो आपको सरकार का एक भी काम ऐसा नहीं है जो अच्छा लगा हो, एक भी काम सिंगल।
नहीं, काम यदि कुछ अच्छा हो, तारीफ़ करने लायक हो तो तारीफ़ किया जाता है, मगर कोई ऐसा मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा बड़ा काम किया हो जिसके बारे में मैं बोलूं कि कोई उनकी तारीफ़ करूं।
मैंने चार सालों में कुछ भी नहीं हुआ,
डेवलपमेंट के नाम से तो कुछ नहीं हुआ।
तो कौन सा काम अच्छा लगा आपको? छत्तीसगढ़ अस्मिता की जो बात हो रही है,
छत्तीसगढ़ अस्मिता अच्छी बात है, छत्तीसगढ़ का मान सम्मान गौरव बढ़े इसके लिए हम भी तैयार हैं और हम भी करते हैं। हर छत्तीसगढ़ में रहने वाला व्यक्ति छत्तीसगढ़ महतारी पे गर्व करता है और छत्तीसगढ़ में सम्मान करना ही चाहिए हमको।
मतलब इस फ्रंट पर तो बघेल सरकार ने बढ़िया काम किया ना फिर।
नहीं, काम कर रहे हैं उसमें देखिए, काम करेंगे उसका रिजल्ट अब 2023 में दिखेगा जनता के बीच।
अच्छा देखिए, मेरे पास एक फहरिस्त है, मैं चाह रहा हूं आपको ये बता दूं। दरअसल बताया जा रहा है कि साल 2022 में छत्तीसगढ़ को कई कामों के लिए पुरस्कार मिला है, राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है। ये देखिए, मैं बता रहा हूं एक एक करके आपको। मोर मयारू गुरुजी को मिला राष्ट्रीय सिल्वर स्कॉच अवार्ड। इसके अलावा एकीकरण डिजिटली करने वाला उत्कृष्ट पुरस्कार मिला है। आप बताइएगा अगर आपको इसमें कहीं कोई दिक्कत नजर आ रही हो तो। स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण में ईस्ट जोन में छत्तीसगढ़ टॉप पर है। भूया कार्यक्रम को राष्ट्रीय स्तर पर मिला पुरस्कार। इसके अलावा C S I S I G का ई गवर्नेंस अवार्ड भी सरकार को मिला है। गोधन न्याय योजना को मिला है राष्ट्रीय एलेट्स इनोवेशन अवार्ड। राष्ट्रीय पंचायत दिवस पर छत्तीसगढ़ को 12 राष्ट्रीय पुरस्कार मिले, ये सरकार बता रही है। छिंदिया ग्राम पंचायत राष्ट्रीय स्तर पर पुरस्कृत हुआ है। आदिवासी महिलाओं को सम्मानित लगातार किया जा रहा है। ई श्रमिक सेवा के लिए मिला गोल्डन अवार्ड। आप करें कुछ भी नहीं किया सरकार ने।
ये, ये पूरी योजनाएं में जिस प्रकार इनाम मिल रहा है, कौन-कौन सी एजेंसी उसकी सर्वे करती है, कौन-कौन सी एजेंसी इस पर इनाम देती है, इसमें <clears throat> उसके बारे में यदि डिटेल जानकारी हो तो मालूम होता है कि ये सब और सब मिलीजुली कुश्ती है।
मैंने बघेल जी खुद ही ये सारे अवार्ड ले रहे हैं,
अधिकांश तो मैनेज किया हुआ है,
मैनेज किया अवार्ड है कुछ तो इसमें, लेकिन सेंटर के भी अवार्ड हैं सर, केंद्र सरकार की तरफ से भी कुछ अवार्ड दिए गए हैं, मैंने वहां भी मैनेज कर ले रहे हैं बघेल जी।
मिल जाते हैं, नहीं मिल जाते हैं कुछ पुरस्कार, उसमें मैं आपत्ति नहीं कर रहा हूँ।
हाँ।
कुछ किसी सेक्टर में अच्छा काम हुआ होगा तो मिल गया होगा, बधाई देते हैं हम उसको।
अच्छा चलिए, मतलब आप मान रहे हैं कि चलिए कुछ तो काम हुआ है, कुछ तो काम हुआ है, ठीक है।
जी जी जी।
अच्छा, मैं राष्ट्रीय राजनीति की अगर बात करूं तो आपको क्या लगता है राहुल गांधी का भविष्य क्या देख रहे हैं आप? उनकी मेहनत कामयाब होगी कि नहीं होगी?
नहीं, अगला मैराथन में दौड़ेंगे वो, चलेंगे। जितनी प्रैक्टिस कर लिया है उन्होंने और जितना रफ्तार से चल रहे हैं पैदल, अच्छे अच्छों को पीछा छोड़ते हुए, तो मुझे लगता है अगले ओलंपिक के लिए चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। भारत को एक अच्छा युवा मिल रहा है हमको, तो उनकी रफ्तार रोज़ दिन ब दिन तेज होती जा रही है।
मतलब आप उनको सिर्फ धावक के तौर पर देख रहे हैं, नेता नहीं मान रहे।
नहीं, नेता के रूप में उनके नेतृत्व में पिछले 10-12 सालों में कांग्रेस कहाँ पे पहुँचा था? 17 राज्यों में कांग्रेस की सरकार हुआ करती थी मनमोहन सिंह के रहते, 17 से घट के 2 और 3 में आ गए। <clears throat> नेतृत्व सोनिया जी का कहें या राहुल गांधी का कहें, इनके नेतृत्व में लगातार बड़े राज्य हारते गए, हारते गए। आज संगठन में क्या स्थिति है? संगठन में जिस प्रकार से सिर फुटौवल दिख रहा है, राजस्थान से लेकर अन्य राज्यों में संगठन में भी पकड़ नहीं।
अच्छा, लेकिन ये तो आप मानते होंगे ना सर कि मेहनत कर रहे हैं राहुल गांधी, भले ही आप कह रहे हो कि उनको उनका नतीजा ना मिले, परिणाम ना मिले, पूरा लुक भी चेंज कर लिया उन्होंने,
नहीं, मेहनत मेहनत बहुत कर रहे हैं, जितना पसीना उसने बहाया है उतना कोई नहीं बहाया होगा, और मेहनत तो कर रहे हैं, बहुत चल रहे हैं।
तो राजनीति में अगर कोई मेहनत करे तो जरूर जरूरी नहीं कि परिणाम मिलेगा।
उ, उ, उतनी एनर्जी राजनीति में करते तो शायद परिणाम मिल जाता।
अच्छा, लुक उनका कैसा लग रहा है आपको आजकल?
लोग तो ठीक लग रहा है, उसको मैं ज़्यादा आलोचना नहीं करता, बहुत ठीक है।
हाँ, तारीफ कर दीजिए सर।
जैसे नहीं, नहीं ठीक <laughs> ठीक लग रहा है, उसमें क्या बुराई क्या है? दाढ़ी बढ़ा लिया, अच्छी बात है।
नहीं, आप ही के पार्टी के नेता ने कुछ और कह दिया था, आपको पता ही होगा, सद्दाम हुसैन से।
ना उसको मैं इस प्रकार आलोचना करना पसंद नहीं करता, ठीक लग रहा है, उनको उसी उसी लुक में रहना चाहिए।
अच्छा, इसी रूप में रहना चाहिए। मुझे लगता है ABP News पर राहुल गांधी अगर आपको अभी सुन रहे होंगे खुश हो जाएँगे, आपने उनको सलाह जो दी है कि इसी रूप में रहें,
इस, ये लुक ठीक है।
लेकिन राजनीति में भी बढ़िया करें, ये भी तो सलाह दीजिए। सिर्फ
राजनीति राजनीति में कुछ करने का वक्त ही नहीं है उनके पास, इतनी रफ्तार से चल रहे हैं कि किसी को सोचने समझने का अवसर ही नहीं है, विषय नहीं।
हाँ, चलिए ठीक है सर, अब आपने बहुत ही बेबाकी के साथ मेरे सारे सवालों का जवाब दिया, मुझे बड़ा अच्छा लगा। लेकिन जाते जाते आखिर में जो बात थोड़ी देर पहले आपने कही थी, रमन सिंह जी चाहते हैं कि पार्टी उन्हें एक बार और मौका दे, सरकार अगर बनती है तो।
देखिए, प्रयास हम सब कर रहे हैं, मेहनत सब कर रहे हैं, और मेहनत में सिर्फ इस बात के लिए मेहनत मैं नहीं कर रहा हूँ कि मुझे मुख्यमंत्री बनना है। मेहनत इसीलिए कर रहा हूँ कि पंद्रह साल मुझे मुख्यमंत्री का दायित्व था, पंद्रह साल मैंने मुख्यमंत्री रह के काम किया छत्तीसगढ़ में, उस विषय को लेकर जा रहा हूँ।
जी
आने वाला समय पार्टी तय करेगी, जनता तय करेगी कौन मुख्यमंत्री होगा, इसके लिए चिंता की जरूरत नहीं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर Raman Singh ji, ABP news के मंच पर आए, शिखर सम्मेलन में आपने तमाम सवालों के जवाब दिए। अब हम रुकेंगे बस एक छोटे से ब्रेक के लिए। ABP News पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, आप जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए ABP News.
सुर्खियाँ प्रेजेंटेड बाय मोंगिया स्टील, मजबूत देश का मजबूत सरिया।
बहुत बड़ा खुलासा। ऑपरेशन राक्षस आज शाम सात बजे ABP News पर।
हर बड़ी खबर के पीछे एक अनदेखा सच होता है जो आपको चौंकाता है, असलियत सामने लाता है, एक्सक्लूसिव एंगल एक्सपर्ट रिपोर्टर से आता है। इसलिए ABP News पर हर खबर की अनदेखी थ्योरी, द इनसाइड स्टोरी, रात आठ बजे सिर्फ ABP News पर।
ABP News आपको रखे आगे।